मध्य प्रदेश की कमलनाथ सरकार के खेल एवं युवा मंत्री जीतू पटवारी ने MP News से खास बातचीत में कहा है कि वे खिलाड़ियों को संवारने और उनको बेहतर प्लेटफॉर्म देने का काम करेंगे।
मध्य प्रदेश की कमलनाथ सरकार के खेल एवं युवा कल्याण मामलों के मंत्री और अब उच्च शिक्षा मंत्री भी हैं इंदौर के नए नवेले विधायक और कांग्रेस के कद्दावर नेता श्री जीतू पटवारी जी। सीधी बात करते हैं मंत्री जी से और जानने की कोशिश करते हैं कि वो कौन सी योजनाएं हैं जिन्हें वो रफ्तार देने वाले हैं और मध्य प्रदेश के युवाओं में वो किस तरह की संभावनाएं देखते हैं। पटवारी जी, सबसे पहले तो मंत्री बनने की बहुत सारी बधाई, शुभकामनाएं। खेल एवं युवक कल्याण और उच्च शिक्षा, कैसा तालमेल है और क्या युवाओं का भला होने वाला है आपके मंत्रालय संभालने के बाद?
दो बातें हैं कि ये जो कॉम्बिनेशन हुआ है ये एकदम अद्भुत है।
जी।
आप तकनीकी शिक्षा युक्त परिवार के बेटे को रोजगार दिलाना है तो रोजगार उससे संबंधित है।
बिल्कुल। हम्म,
दूसरा, स्पोर्ट्स एक ऐसा विधा है जो मेरी हॉबी का विषय भी है। खुशी मुझे इस बात की है कि कमलनाथ जी ने इस भाव को जिया और समझा और मुझे ये काम दिया। अभी आने वाले समय में ओलंपिक है, आने वाले समय में और इंटरनेशनल स्पर्धाएं हैं, उसमें मध्य प्रदेश देश का कैसे नेतृत्व करे और देश का नेतृत्व करते हुए मध्य प्रदेश के बच्चे विश्व भर में कैसे नाम कमाएं, ये एक चुनौती है।
हम्म, बिल्कुल।
अब आप देखो कि हमारे परिवार का जो पालक है वो ये सोचता है कि मेरा बेटा इंजीनियर बने, इस डॉक्टर बने और ऐसी सर्विसेज में जाए जिससे कि सरकारी नौकरियों में जाए या चाहे आईपीएस बने, आईएएस बने, पर वो ये नहीं सोचता है कि मेरा बेटा खेल के माध्यम से अपने जीवन का करियर चालू करे और उसमें अपना नाम कमाए।
डॉक्टर बने। बिल्कुल।
ये कमी है, इस कमी को दूर करना।
बिल्कुल।
और साथ ही साथ कई समाज सेवक कई खाना खिलाते हैं, कई इलाज कराते हैं, कई और अलग-अलग धर्मशालाएं बनवाते हैं, कई हॉस्पिटल में डोनेशन कर, अच्छा है, उसको भी बुरा नहीं है, पर हमारे समाज में जो लोग जिनके पास है कुछ देने के लिए दान, वो स्पोर्ट्स के लिए क्यों नहीं दे और उसको आत्मसात क्यों नहीं करे। मैं एक अलग विधा से ये सोचता हूँ कि जो हर मंत्रालय है मध्य प्रदेश शासन का, वो एक स्पोर्ट्स के गेम को गोद ले और उसको उसी के भाव से जिए और उसके बच्चे अगर हमारे एक नाम्स के अनुसार कहीं नाम कमाते हैं, मेहनत करते हैं, तपस्या करते हैं, तो उनको कहीं नौकरियां मिलनी हो तो उस विभाग के अंतर्गत मिले। ऐसा एक मेरा विचार है।
जी।
अब आगे वो तो सबसे बात करके आएगा, पर ज़रूरी ये है कि कुल मिला के खेल की विधा को परिवार आत्मसात करे, समाज आत्मसात करे और इसको वैसा माने जैसे हम मंदिर में पूजा करते हैं, वैसे खेल के माध्यम से हम अपने बच्चों को पारितोषित करवाएं तो उसमें अपना योगदान कैसे दें, इस तरह का वातावरण बनाना है।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल ठीक बात है। आप राजनीति के महारथी खिलाड़ी हैं, आप राजनीति में भी जो है खेल भावना को देखते हैं, हार जीत को तवज्जो नहीं देते। युवाओं को क्या खास संदेश देंगे और जिस तरह से हमारे हिंदुस्तानी खेल जो है अब विलुप्त होते जा रहे हैं, पीछे छूट रहे हैं, क्या हॉकी को पुनर्जीवित करने के लिए मंत्री जीतू पटवारी कोई बड़ा कदम उठाने वाले हैं?
एक स्पोर्ट्स स्पीड हर परिवार के बेटे में होना चाहिए। वो जीवन के, सांसारिक जीवन को जीते हुए हो, करियर के लाभ हानि के विषय पे हो या अन्य किसी प्रकार का मैं समझता हूँ जीवन के उतार चढ़ाव में हो, तो ये स्पोर्ट्स उसकी सीख देता है। रात तक हॉकी या हमारे इंडियन गेम्स हैं, ज़रूरी है कि हम पूरे देश में उनका नाम के हॉकी पूरे विश्व भर में जाना जाता है, पर कई देशों में खेला जाता है, कई में नहीं खेला जाता है। ये हॉकी हमारा परिवार का गेम है, हमारा अपने आत्मा का गेम है। तो मैं समझता हूँ उसके पालन पोषण और उसकी उन्नति के लिए तो मुझे सब कुछ करना चाहिए। और महू उसका ध्यानचंद जिनका हम, मैं समझता हूँ कि गौरव से पूरी दुनिया नाम लेती है, तो ये हमारे लिए गौरव के विषय हुआ कि मैं यहाँ से खेल मंत्री बना जहाँ के ध्यानचंद थे, तो हॉकी का ध्यान तो रखना ही पड़ेगा।
बिल्कुल ठीक बात है। एक सवाल और, उच्च शिक्षा मंत्री भी आप हैं, ऐसे में मध्य प्रदेश में उच्च शिक्षा का स्तर कैसे सुधरे और जो प्राइवेट विश्वविद्यालय इन दिनों बन रहे हैं, क्या उसका भी कोई पैमाना तय करने वाले हैं आने वाले दिनों में? क्योंकि युवाओं का जो पूरा भविष्य है वो उनकी उच्च शिक्षा पर निर्भर करता है।
बिल्कुल सही है, उच्च शिक्षा का जो मापदंड है या जो उसका पेरा है, दुनिया की सबसे बेहतरीन उच्च शिक्षाओं में मध्य प्रदेश का केडर कैसे बढ़े या दुनिया भर में लोग सोचे कि मुझे मेरे बेटे को पढ़ाना है तो मध्य प्रदेश के देश, भारत देश के मध्य प्रदेश में एक ऐसी यूनिवर्सिटी है जहाँ पे मैं भर्ती करा सकता हूँ। हम यहाँ से ऑक्सफोर्ड भेजते हैं या अन्य यूनिवर्सिटी जो दुनिया भर का नाम है जिनका वहाँ पे भेजते हैं, वहाँ के लोग यहाँ कैसे आए, इस तरह का मैं समझता हूँ विचार कैसे बने और उसके लिए हम आत्मसात करेंगे और कोशिश करेंगे, प्रयास करेंगे, सामर्थ्य से ज़्यादा दिमाग और अपने आप को समर्पित करके ये विश्वास जताएंगे कि ऐसा संस्थान यहाँ बने जहाँ यहाँ कमियाँ हैं उनको दूर हो, जहाँ प्राइवेट सेक्टर में हो या हमारे सरकारी सेक्टर में जो यूनिवर्सिटी है उनके स्तर पर, वो चाहे फैकल्टीज़ के पार्ट पे हो, मैनेजमेंट के पार्ट पे हो, उनकी परीक्षाओं के स्तर के पार्ट पे हो या परीक्षाओं के समय के समय अनुकालित सरकारी यूनिवर्सिटी में बहुत बार गड़बड़ होती है, देखते रहते हैं, उनकी बात हो और एक भरोसा कायम हो, ऐसी हम कोशिश करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे खास बातचीत के लिए। तो ये थे उच्च शिक्षा मंत्री और खेल एवं युवा कल्याण मंत्री श्री जीतू पटवारी, जो कि हमें बता रहे थे कि मध्य प्रदेश के युवाओं में बहुत सारी संभावनाएं देखते हैं और आने वाले दिनों में मध्य प्रदेश के युवा का जो भविष्य वो सुरक्षित होने वाला है, चाहे वो खिलाड़ी बने या पढ़ लिख कर एक बड़ा सफल इंसान क्यों ना बनना चाहे। फिलहाल कैमरा पर्सन अरुण यादव के साथ Mahendra Singh, MP news, Indore.